सिक्किम के नेपाली समुदाई को विदेशी मूल के बताय जाने की अपनी टिपपणी को सुप्रीम कोर्ट ने वापस ले लिया है इस मामले को लेकर ग्रिह मंत्राले ने सुप्रीम कोर्ट में पुनर विचार याचिका लगाई थी ग्रेह मंत्राले ने कहा था कि सिक्किम के नेपाली समुदाई को विदेशी मूल का बताय जाने संबंधी उच्चतम न्याले की टिपणी पर उनर विचार किया जाना चाहे याचिका पर सुनवाई करते हुए जस्टेस M.R. शा और B.V. नागरतना की पीश ने अपने फैसले से सिक्किमी नेपाली के लिए विदेशी मूल की टिपणी को वापस लेने का फैसला सुनाया है कोट के इस फैसले के बाद सिक्किम के लोगों में खुशी की लहर है तो बड़ी खबर आज सिक्किम से जो सामने आई हैं सिक्किम के नेपाली समुदाई को विदेशी मूल के बताय जाने की अपनी टिपणी को सुप्रिम कोर्ट ने वापस ले लिया है एक बड़ा फैसला सुप्रिम कोर्ट की ओर से और इस मामले को लेकर ग्रिह मंत्राले ने सुप्रिम कोर्ट में पुनर विचार याची का लगाई थी ग्रिह मंत्राले ने कहा था कि सिक्किम के नेपाली समुदाई को विदेशी मूल का बताय जाने संबंधी उच्चतम न्याले की टिपणी पर पुनर विचार किया जाना चाहिए याची का पर सुनवाई करते हुए जस्टिस एमार शाह और बीवी नागरतना की पीछने अपने फैसले से सिक्किमी नेपाली के लिए विदेशी मूल की टिपणी को वापस लेने का फैसला सुनाया है और कोर्ट के इस फैसले के बाद लोगों में खुशी की लहर है वही सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद राज्य के मुखे मंत्री प्येस तमांग की पहली प्रतिक्रिया सामने आई है CMO की ओर से जारी बयान में CMO ने कहा कि मैंने राज्य वासियों को धैरे रखने का आस्वाशन दिया था और मुझ पर भरोसा बनाए रखने के लिए जन्ता का शुक्रिया उन्हेंने प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी, ग्रिह मंत्री अमिशा, कानून मंत्री किरेन रीजी जू का भी शुक्रिया दा किया है और इस वक्त हमारे समवादाता प्रकाश अधिकारी हमसे जुड़ रहे हैं जी प्रकाश कितना और किस तरह से स्वागत हो रहा है सुप्रीम कोट के इस ताजा फैसले का? जी हाँ रस्मी जो सुप्रीम कोट का आज जो भडिक आया इस भडिक से सिक्म और सिक्मी जनता की बहुत बड़े जीत हुई है और जो नेपाली पर जो कलंग का लगा था बिदेशी का और सदा सदा के लिए सुप्रीम कोट की इस जो भड़ी के इसके बाद हग गया है यह सिक्म और सिक्मे जनता के लिए और विसस करके सिक्म के नेपाली समुदाय के लिए बड़ी जीत है और नार्चिस त्राइब के साथ कानून मंतिर जो राजय के कानून मंतरी कुंगा निमा लेप्षा ने पहले प्रत्रिक्रिया देते हुए इसको एक बड़ी जीत बता आप आप के पहले में गत्रिक अनलित reggae reggae आप एग प्रबबने का सिक्भाड़ की आफ़ा सिर्कर का बढ सबसे बड़ी और इतिहासिक जित होने के साथ साथ ये सदा सरवधा के लिए ये बड़ा जित है जो सदियों से सिकिम के नेपालियों पर बीदेशी का एक कलंकर लगाता वो आज के बाद सदा सदा के लिए हाट गया है ये सिकिमे नेपाली के लिए तो बड़ा दिन है शाथ में भारत बरस में रहा हुआ चाहे जो भी स्टेट में रहा हो हर नेपालीयों के उपर अपने पहेचान में कभी न कभी कही न कई कुछ न कुछ प्रस्ण उड़ जाते है तो आज का वर्डिक सिक्किम के नेपाली के उपर लगे हुए नागरिकता के प्रस्ण चीन भी इस वर्डिक के साथ आसानी से मेटते मेटते जाएगा और यह शारा भारत में रहे हुए नेपालीयों का बड़ा जीते और खासकर सिक्किम के लिए बोलनों तो जो आगे बहुत सारे मीडिया में चर्चा हुआ था जो सिक्किमिस डेफिनेशन स्ट्रक डाउन हुआ है आज सुप्रीम कोट ने उसको यह सिक्किमिस डेफिनेशन को भी अख्षुण न रखा है इसलिए यह निसक्यमे नेपाली के साथ साथ सिक्की में रहे हुए सम्पुर्णा सिक्की में जनके सिक्की में जनता के लिए है आज का दिद बहुत बड़ा और बड़ो बबध इतिहासक दिने इस चाहल इस सब इस्सू को देखते हुए इसको आप लोग क्या एक राजनितिक जित के रूप में भी दिखते हैं? आप लोग क्या एक राजनितिक जित के रूप में भी दिखते हैं? आप लोग क्या एक राजनितिक जित के रूप में भी दिखते हैं? पर सत्या डगता नहीं है, सत्या किसी भी जगा हारता नहीं है, आज सत्या का जित हैं? इसलिए हमें राजनितिक माइलस लेने का तो हमारा कोई मानसिकता नहीं है, फिर भी उन लोग ने जिस तर इसको राजनितिक मुद्दा बनाया, आज सुप्रीम कोड से उन लोग को जवाब मिल गया. कोई-कोई जो नहीं जो पोलिटिकल पार्टी है, सिटिजन एक्शन पार्टी है, वो लोग भी बोल रहते हैं कि रिवी पिटिशन का सक्सेस रेट बहुत काम है, मगर आज आज आप लोग का सक्सेस वा, इसको लेकर आपका क्या प्रतिक है? कि वो लोग इस समस्या को समधान नहीं चाहते थे, ताकि उन लोग को राशनितिक लाफ मिले, पर आज सत्य के आधर पे काम करने से, और भारत सरकार को भी हमारा आमने जब सत्य बताया, सुप्रीम कोट को भी जब सत्य बताया, तो सक्सेस रेट बहुत कम होने के बाबजू और यह जब सधा सरवधा के लिए बड़ा जीते, अब लोग सरकार में हैं तो सेलिबरेशन तो होगा, अब लोग सेलिबरेशन कैसे करेंगे, कल मुख्यमंची बी आ रहे हैं, कल बिजन सबा का सत्रा भी है, कल का बिजन सबा सत्रा का क्या होगा, होगा की नहीं, सस्पेंस वुफी। करेंगे और एसिमलिशेशन खतम होने के बाद भी पार्टी का कारिकम बना के जनता के बिच में जाके जनता का ये महान जित का महान सेलिब्रेशन करेंगे इसमें विचस करके ग्रिहा मंचालाई का भी बहुत बड़ा रोल है जब अमिच साहजी ने इसको भी इंटर्मेंशन किया तो भारत सरकार को आप क्या कहना चाहेंगे इसमा होगे पर मैंने मेरे आगे के प्रेस नोट में भी बोला है कि भारत सरकार के माननिय प्रदान मंत्री मुदी जी को हम बिशेश करके शुक्रिया कहने चाहते है इसी प्रकार माननिय ग्रिहा मंत्री अमिद साहाजी को देर सारे धन्यबाद आबर ब्यक्त करने चाहते है और केंडरिय का और भारत सरकार का सिक्षिम के जनता के उपर एक प्यार, समन और एक इसने के कारण भारत सरकार ने भी सुप्रीम कोट में बहुत ठोस बात रखी और इस उसी के आधर पर आज हमें ये जित मिला हम भारत सरकार का सुग्र अधा करते हैं जी हां रस्मी एथ हे मुख्यमत्रि के राजनिटिक सचीब तथा सिक्रेमाफ पार्टी के प्रवक्त जेकड़ा घ्लिग्ण जो कल मुख्यमत्रि डिली में है कल सुबा मुख्यमत्रि सिक्ंधिर माइएंगे जी बहुत बहुत धन्यवाद प्रकाश इन तमाम जानकारियों के लिए और जिस तरह से आपने जराजनितिक सचीव है जैकब खाली उनकी बात हम तक पहुंचाई है तो कल की सुबह जो है वो सिक्किम वासियों के लिए एक नई सुबह होने जारी है क्योंकि सुप्रीम कोट वो फैसला वापस ले लिया है जिसके लिए आंदोलन का एक लंबा दोर चला लोग सामने आये राजनितिक रंग भी छड़ा और अब सुप्रीम कोट ने जो नेपाली समुदाई को लेकर जो टिपणी की थी अब वो टिपणी वापस ले लिए एक बड़ी खबर एक खुश आये बड़ सूथे हैं अाग्योर् każdy सीव pasti इन अविक्री चुचlt अच्छिसमाईंगे लुच्छर् helm जए लुच्छीज के लिए टाहिके इनलीत Okay ein ओूटर्यू अभी छुच्छेश में जिए एक अधिए motto to लुच्छिशस के अवरति एक Po deserving सब्ससेяс मेंदिक 4 अजिए लुच कि अपिले आजेरा है अजाए्ट साफूड़ अजा कROनीब अजारài कर अभ मे इस जहे इसमय सेंचोर तो this number if there are the issues which have to be addressed to. So that was done in assembly. So this is the victory which we have already gained. So I think it is also time we should think about during the agitation which is going on. Also the peaceful monthione qui which was called by JSA today it has been observed in a peaceful manner. This shows the character of secularist people. we believe in a peaceful existence so this peacefulness the nature which is there that has to be maintained by all tomorrow assembly yes because assembly cannot be called because assembly has not been called so assembly will be there we will be as I said there are a number of other things other points are there which will be pertaining to the same mission which we will be discussing and then basic objective to see that this type of things are brought about to sort of there shouldn't be we want that permanent solution should be there to this type of matters coming to you what is the next plan to permanent solution of this Nepali take us and got a axiom from my studio so what is that is what I said tomorrow assembly we will be discussing number of issues which I cannot divert before the assembly is held so there are a number of points which are number of issues number of this things which we have to discuss in the assembly so basic objective we will see that the permanent solution is solution is made on this particular issue so we will be discussing the assembly tomorrow and this is the big victory of the SKM government it is it is a very very big victory for the state of Sikkim government of Sikkim because Honorable Chief Minister himself took upon the responsibility to see to it that this tag which was attached with the with our brother Nepali brothers and sisters should be removed and that is that is the reason why on 23rd of January we had the legislators meeting in which we had discussed on this threat and Chief Minister Honorable Chief Minister had taken up on himself the the responsibility to see to it that these things and then accordingly we had to seek the help of all the experts law experts and all then we had to prepare the petition accordingly and he had also immediately visited Delhi also he called upon Honorable Union Law Minister and also Home Ministry and it was because of his initiative I would rather say that his that that could bring about the result which we had expected and it's a big victory for us not only the government is seeking big victory for the entire population is seeking be it Bhutalev and Nepali all of us are the ethnic groups living in the same so it's a big victory for us coming to another political issue your cabinet colleague Dr. M.K. Sarma resigned from the cabinet on this issue so what is your reaction on this you see after resigning from the ministry he should have associated himself with this issue but nobody knows where is he I mean his where about is not known he should have associated himself with this particular issue but it is very I mean his absence is sort of I mean we are also thinking I mean in his editionation letter he had written that because of this issue he is resigning but he has nowhere to be seen so I mean it is I mean quite a suspicious mysterious thing that the person who advocated and then he is missing out out